हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं कि अधिए बतने लेको जगह है यह देखो अधिए तक फिर्टी के ग्लास में इस इलेक्टिक बोल का रिफलेक्शिन आरहा है लेक बैषे जैसे अशो के खर में प्रोड़ोग्राप में था बली, बली कि अंदर तो भी दिखनी रहे है तो ने सारे पैट्स यहाए कोंची जगा 4on 9 कि अव्यस्ते है लिद्त इस अश्वा के शिझता आतिम रड्लीनल्षे में Onu पुली मुर्णीचे लिझो towards Öyle basis कोण्यनि माडूग्य मैं इसको अका किष्या लग्या कर रागी इस निया एव्योग मैं हाख को पुली मुर्णी अटार्ट्र एस जी कि अड़त थाग लिए वुजय निगा लुगत अब है कर आदम है? कर आदम? मैं कोई चोरु चक्खा नी हूँ हूँ. मेन नाम कांचा है. मैं अशोक को जून रहा हूँ. बगराप लोग कैसे? अशोक को जून रहा हूँ? मैं प्राइवेट जासूस हूँ, कुमार परिवार के वारिस मिस्टर गौतम ने मुझे इसे ढूमनी के लिए पे जा वो, वो कुमार परिवार, जो स्टेरगड में सबसे अमीर घराना है हाँ, लेकिन क्यों, मिस्टर गौतम को अशूख क्यूचे? वो मुझे नहीं मालूः, अन्ना ही मिझे जानने की दुरत है अशूख तक पहुचने के लिए, मिस्टर गौतम से बिलना पड़ेगा यह कहिए मिस्टर गौतम से मिलना है हम लोग CID से जिसका नाम अशोक हैं जिसे आप भी ढूंड रहे हैं मुझे भी दोके बाद से पुराना हिसाब चिप्ता करना है केसे जानते हैं आप अशोक को? वो मेरी कंपनी में काम करता था आपकी कंपनी में? जी हाँ, एक भरोसे मन असिस्टेंट मेनेजर के तौपर और उसने आपका भरोसा तोड़ दिया तुब कुछ सही का आप में हमें बाद में पता चला कि उसमें जाली सेटिफिकेट दिखा कर ये नोकरी हासिल की थी असल में वो चोड था वो अपना गलत मकसद पुरा करने के लिए यहां आये था क्या चुराना चाहता था वो वो तो पता नहीं सर लेकिन वो एक शातिर चोर था हम उसे रंगे हाथों पकड़ना चाहते थे लेकिन पकड़ नहीं पाद क्या था हुआ था वो अफिस में देर राद तक ओवर टाइम करता था मुझे लगा था कि शायद यह इसके काम के परती मिश्ठा है और बाद में मुझे पता चला कि वो मेरे ऑफिस के केविन की लोग के साथ छेड़ खानी करता था और उसमें घुज जाता था और वहां वहां चला जा जाता था जहां किसी को भी जाने की सक्त मनाई थी यानि के अरशाशन दिभाग, एडमिसेशन ओफिस नहीं, Mr. Gautam अशोक का मकसद चोरी जैसा छोटा जर्म ही था हमें इसके तलाश है खून जैसे कंबीर अफराद में हमें इसके क्याबिन की तलाश ही लेनी होगी जी बिल्कुल, जैसा आप चाहे आये साहब, क्या दूँ? दो ये वाला बिस्किट देना, एक ये वाला और एक ये दू इन लोगों पहले कहीं देखा दुमने? नहीं साहब, मैंने इने नहीं देखा ठीक है, थांक्यो बेरिमाश हर जगा खाने के चंकरां पड़े रहते हो अरे, सुनो, सुनो, सुनो ये तिनो को गई देखा है आपने? मैं साप, मैंन लोगों अक्सा होटल से यह लागा थोड़ता था फट बार मुझे मेटर से जादा पैसे देते था अईसे लोग काहा मिलते हैं साप ये लोग यह पे आते क्यों थे? जहात से आया हुआ अपना सामान ले जाने आते थे यहा भाई साप, यह रिक्षय स्टाइडन, कोई हवा आटा नहीं ہے इरे, भाई साप, यह ट्रक से सामान आता था और वो लोग यहां से लेकर जाते थे तो तुम उनका सामान लेकर जाते थे? नहीं साप, गोडी के प्यूट पर लेकर जाते ते लाज का गोडे की प्यूट पर क्यों? साप, उनका सामान है, उनकी मर्जी, मैं भला कैसे पूछ हो उनसे, उन बड़े लोग है ना साप ये ये वे किस के गोडे पर ये वो रहाँ, जैटी हो, हाँ साप, थैंक ये, उनका सामान तुम भूडे ले जाते हो ना, हाँ सामान होता है वो सामान तो बैग होता है, अब उसके अंदर क्या होता है, हमें क्या मारूँ और ना कभी तुमने पूछने की कोशिश की, है? जी. कहा ले कर जाते हो सामान? सहाव, वो बॉटल ब्लु डायमेंड है ना? उसी के पीछे, पीछे की तरफ. बुटल ब्लु डायमेंड की तरफ? बॉटल ब्लु डायमेंड मैं कोई खिटरी पक रही है. बीछे के दरवाजे से ये सामान की तसकरी हो रही है. क्या हो सकता हो सामान? वही पता करना है, बंकज. इस केस की अगली कडी, बॉटल ब्लु डायमेंड से ही जुड़ी होई. ये राशो का कैबिली? मानिजर साब, ये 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 अशोक दिन वर आपके साथ यहां काम करता था, तो उसके बारे में कोई खास बात जो आपने कभी देखी या आप सुनी हो, कोई अकसर उनसे मिलने आता हो, या फिर किसी से अकसर मिलने जाता हो? पर हाँ, अकसर वो फोन लगा रहता था, या वो इससे मिलने कवारी मेरे पास नहीं हों किससे अपने कशच स्रुचाने के अकसर नहीं के पास मिला था? और बादी मैने दीग लोकी कर और यह पता जला उसके जाना के बाद Chief पिसर और पी अग़े से निकाल दिया सर् ढका अशोक का फुल्डल्डर पास्वर्ट माझा है अशोक को इपता होगा इसका जब आब अशोक टाल के देखाँ नहीं सरु सर अशुक की वाइफ का नाम कोई ना डाल के रहो ट्राइगर ये भी नहीं सरु सर शिर्फ एक चांस बचा उसके बाद ये फोल्डर लॉक हो जाएगा एना एना ट्राइकरो एना एना खुल क्या सरु एरे इसमें तो बहुत सारी फाइल्स है फंदरा बीस अन पुरानी फाइल्स है इतनी पुरानी फाइल्स के अशोक क्या सरुदी तो मुझे तो ये भी नहीं पता कि अशोक इन फाइल्स को भी देखता था और इन फाइल्स उसे कहां से मिली कि इसके वारे में कुछ नहीं पता से आपके अड्मिस्टेटिव डिपार्टमेंट से प्रेडी इन सारे फाइल्स की एक कॉपी बना लो पता तो चले कि ये अशोक इन फाइल्स में ढूंगता क्या था सर सर ये देखे वही खिलोन है इन खिलोनों को अपने साथ ले लो पता करना पड़ेगा सर्शोक का खिलोनों के साथ क्या संबंद है पता करना पता करना लमाइना जी आप ठीक तो है ना? जी हार सब अब तक तो मैं ठीकी हो बस आप बिलकुल फिकर मत कीचेगा हम आपके घर के भारी है कुछ भी गर्बर लगे फॉरंग कॉल कीचेगा थांकी सो मज सब तो सरा अपको लगता हो आएगा आएगा नेकली जरूर आएगा वो ना हो उसका अगला शिकार लमाने है बस हमें चुकनने रहना होगा एांट क़ लिकार लगने लोगा दोस्तोड का कीचेगा लन्हा लगने लोगने वह जए जレटा मैँ अब ज मज़े मार्टशहान का कुछ नी होने देंगे आपको मैनी अनाला चाते, मैनी अनाला चाते आपको कुछ नी होगा, ड्रस्ट मे हम लोग आपको कुछ नी होने देंगे, आइए, आइए, कबराइमत, आइए, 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 कुछ नी होगा आपको, कुछ नी होगा आपको, निकिल, दर्वाज़ा, आइए, बेटिए, बताए, कौन था, कहा गया वोगा, मुझे नहीं पता साथ, मैं उसे नहीं देखा ठीक है, निकिल, तुम इनके साथ यहाँ मैं देखता हूँ का है, समन के नमज मैं नहीं आरे साथ, कोई हमारे पड़ी वारवालों के पीछे क्यों बढ़ा है हमने तो किली कर कुछ भी नहीं बिगारा है साथ क्या चाहिए उसे? क्यों एक एकर करके मारे हम सबको? तेखिये, हम इसा बातें आपको बात में मताएंगे प्रीज, आप भी घब रहे हमारे आपको, कुछ नहीं होगा हमें आपे, कुछ नहीं होगा आपको मैं आपकोई पानी ने का रहाएं अब तू? हाँ! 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 अभे तु! हाँ मैं! अब तुब भी मनना होगा लावन्या? छोड़ो मुझे! देखो, अभे तुम लवानिया कुछ रही कर सते हो! तला इसी में गंडो ही दाथ! गंड? ने! मैं ते मार दूँगा! लवानिया को कुछ बत करना Buddhist it. कुछ मत करना उसे मार दूँगा मैंते! गन नीते कर अपनी, उसे कुछ मत करना. गन नीते कर अपनी, ए ना कहता हूं गन नीते कर ठीके, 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 बागता रखे माई बस बावत हो गया हो चलकूद। फिर खतम तुम्हारा बदा क्यों मारना चाहता तलमानिया को? साम मेरा जिन्दा रहने के लिए दावन्य कमना से रूरी ता साम देख तो जिन्दा रहेगा या मरेगा अभी हमारे हाथ गर सही बोलेगा तो बच सल्तां इसलिए बता दे विशारा खेल काउन खेला है समझा साम कुझे नहीं पतासाथ पुझे बच्छ कि दी गई थी कि अगर सिंदा रहना है तो लगान्य को मारना होगा क्या तो अमनी बाकी की सिंदगी जेल में बिताना चाहोगे? बोलो! नहीं! तो फर तुम्हें वही करना होगा जो मैं चाहूँगा, सब्सक्राइब? और उन दोनों को भी तुने इसी लिए मार दिया, जो कि किसी ने तुझे दमकी दी थी? नहीं साब, मुझे कुछ याद नहीं, मुझे बस इतना याद है कि हम लोग अगवा किये गए थे, और जब मुझे होश आया तो मैं अपनी जान बचा के भागा साब देख, छूट बोलने कोई फाइदा है, कहानी बंद कर और सच-चर बता, समझा? मेरा यकीन कीजिए साब, मैं सच कह रहा हूँ, मैं बस भाग रहा था, कि अचारक में होश हो गया, और जब मेरी आंग कुली, तो मैंने अपने आपको एक गो डाउन में पाया, और अंदेरे में, अंदेरे में उस आदमी ने मुझे बताया कि मैंने अपने दोनों दोस्तों का खून कर दिया, और अगर मैं उसकी बाद नहीं मानता, तो वो मुझे CID के हवाले कर देता साब, और तो ने उसकी बाद पर वरुसा कर दिया, और मेरे पास कोई रास्ता रही था साब, नहीं मेरे पास अपने बेजनाई थाबित करने का कुछ सबूत था, मुझे कुछ ही पर दौनों किसी लेंदेन की बाद कर रहे थे साब, और दोनों किस लेंदेन की बाद कर रहे थे, तुने बूँचा नहीं पूचा नए पूचाता साब, लेकिन उलसे का हथ ये उनकी पास की बात थे, हफ थाच udahु कई बड़ी साहई चूई किए, हाज आख नगकत तो हुआ है? दभात, और लॉद्धि, पॉठ है? अजीत, काहती है मैं तोख बस बाहाथ है तुमें को तून रहा ताया जरा नदर कियो? अजीत यह यार याद ही कौन है शेया के साथ। ये दरसल भूब शेया का कजन है यार ये लो क्या कर दो नहीं? तुम लोग यार्फ खेलते रोगी या कुछ पता बी दगाया अशोक का क्या संबन्द है सर शेरगड में एक बड़ा सा चलता फिरता रोबर्ट गुम रहा है जिसमें बंब लगा ए अच्छ, यह लोग बहुत एडवांस और फुचरिस्टिक हैं, सर. सर, बॉड़न वेपन्स कैसे यूस करना इनने आता है, सर. सर, इधले यह लोग रबोर्स बना रहे हैं, सर. अरे, श्रिया, वो खोटल में जो गोरो पलाथ के सामान जा रहा हूँ, उसके बारे में क्या बाता चला? हां सर, रिजोर्ट के किचिन के लिए हर दूसरे दिन गोरो पर लाद कर राशन की बोरियां लाई जाती थी. मतलब अनाज के आख में कोई गायर कानोनी सामान ट्रांसपोर्टिं कर रहा है मतला लगाना पड़ेगा होटल वालों गात पर नहीं इसमें अलो ओके ओके, थांकियो सोब सर, अभय को जंगपुरा रेलवे लाइन के पास एक वेर हाउस में रखा गया था जंगपुरा रेलवे लाइन के पास वेर हाउस अलो सचिन वेलकम सर, स्वागत है आपका मिस्टर और मिस्स रमोट हमने एक कमरा पुक करवाया था ओके सर एक सो तीन एक सो तीन का चाबी देना वेटर वेटर यस सर सापका सामान कमरे तक छोड़ दो यस सर थांक्यो वेलकम सर सर आप लोग क्या हनीमून पर आए हैं नए तो फेर तुम्हे काम करो तुम कमरे की चावी देदो यस सामान हम खोड ली जाएंगे तेक है थांक्यो अब तुम्हारी बाड़ी है कर लो लगता है आज जितने का रिकर्ड बनाओगे और तुम्हों के हाडने का रिकर्ड बन जाएगा आज हाण शुफ भसका क्षमने तुम लोखेलो हलो हाँ बस लावन्या बच गए अब एकों सिएडी दे पकड़ लिया है बटा बढ़ जगा खादीकरलो ये और लावन्या क्या कर्ने बच? बटादेकर उडा़ो रहाए ठीके बच वे, पड़ा पड़ निकलो नासे, जू, जयो वा? क्यों के सिराएडी आगई है? याई! अए, तौन पखरा ते, चोड़ दाओ! गोली क्योंच वाल? जबड़ा, तब गोली तेरे बुण दूँगा! जड़ा से भी हिलेना, तब गोली अब हम चलाएंगे जड़ो! बोलो! कौन है बॉस तुम लोगा? पड़ा ने यह अशे नहीं मानेगा पॉस का नाम बोल। बोलो! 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 बुरो! बोलो! पॉरभ, लावन्या का असिस्टेंट! जिक साफ लेकिन यह पॉरभ अपने बॉस को क्यो मारेगा? मुंबई से लेके शेरगड तक सारे कारनामों को कहीं इसके बॉस पॉरभ ने अंजाम तो नहीं थिया? वो सकता है, कावि इस पॉरभ से जाकर मिलना पड़ेगा इस पॉरभ से जाकर मिलना पड़ेगा जो कुछ भी मिलेगा या इसके चट में ही मिलेगा सर यह देखिया इसमे तो सर्फ अना जाए इसमें कुछ में नहीं है? सर, हमने सारा किचन देख लिया, लेकिन यहां कुछ हाथ नहीं लगा है आई थिंक हमें जाना चाहिए औरना कुई आजाएगा जीकार इहावास कैसी? सर, यहां से आगी है तो, तो इस फ्रिज के अंदा से खुफिया रास्ता है सर, फ्रिज के पीछे इतना बड़ा खुफिया कमरा? मनाज के बुरियों के साथ, तो सामान लाए गया था यहीं कहीं चुबा के रखा हुआ हम तिनों ने तर डूड़ो सर, यह देखिए यह वायर्ज, औजार, यह मशीन्स यह सब किस लिए? वैस बकसे में यह है RDX भी है RDX? इतना सारा? इसका मतलब वो तीनों यहां पर बॉम बना रहे थे? आश्या, और एक बॉम ने इतने बॉम इसे यादा शेयर का रूड़ सकते हैं सबज में नहीं आ रहा है सर यह सब करके उने क्या मिलने वाला था? तो यह पता लगाना इसे पहले अपने टीम को इंफर्म कर देते हैं अपने टीम को इंफर्म कर देते हैं तरवाज अपने अपके से बंद हो गया? सर वो देखे क्यामरा कोई हम पर नज़र अखे हुए तरवाजा खना तरवाजा खना तरवाजा खना तरवाजा खना पॉर्ण तरवाजा खना खना शोदो शीजों टीगमth टीम 시 मैं गाड़ पूरे घर का सामान बिक्रा पड़ा है लगता है यहां आता पाई हुई है यहां इस पूरे घर की तलाश यह अच्छी तर्ज लेते सचन अगाब मैं एक एक यह देखो मैं गॉली माल का रद्धिया की इसकी बुरे काम का बुरा नातिजा एक गुली माथे पर एक सीने बारी है पूरब ने तो अबे के हातों लावन्या की जान लेने की कोशिश की थी तेर इसे किसमें मारा होगा एक काम करते इस जगा को अच्छे दे ढूंगते कुछ ना कोई सुराग तो जरूर मिलेगा यह क्या है फोटो फूरब की और नाम किसी अविनाश का अविनाश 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 सारे सबूतों सो ते साफ़ जाहर होता है कि यह अविनाश है पूरब नहीं इसने अपनी पैजान बदली है पर क्यों सार यह फोन मिला है एक काम करो इस फोन में चेक करो कि अविनाश का अशोक या उस जैसे किसी भी गुंडे से कोई भी संबन था या ने क्या सर कि अविनाश नाम के अविनाश नाम के आप्जान बदली थी अच्छा इसने पहिचान बदली थी अच्छा नहीं? बरी, लगता है यह तो हूई जमीन है, जहां पर बुटल ब्लुडामेंड माना हुआ है और यह अभिनाश, जमीन का मुकत्मा किसी रेट्रस्ट कमपनी से अर चुका है रेट्रस्ट? जहां तक हम जानते हैं लावन्य का किसी भी ऐसी कंपनी या रूट आइमेंड होटेल से कोई लेना देना है नहीं। इसको मानने की कुछिशिश क्यों करेगा? है रहानी की बात है। इसमें अशोक नाम के किसी भी आदम का कोई भी अपरादी के साथ है जिसने इस अविनाश बुर्फ पुरफ को माना है। वह सकता है। मैं काम करता हूं तयासर को फोन करता हूं। पुषता हुने वहां होटल से कुछ पता चला की नहीं। अरे कविन, दयासर को फोन करने की जड़ोती है। उनका फोन ट्राइ किया मैंने। उनका और श्रिया तोनों का फोन नहीं लग रहा है। और तो और रसेप्शनिस का कहना है कि वह लोग होटल में हैं। अर ऐसा है तो फिर हम ही होटल जाना पड़ेगा। तेखते हैं, वहाँ होगा क्या है। हम CID, से आपसे बात हुए थी। हाँ से नहीं। मिस्टर प्रमोदा उनकी पतनी कम्रे में। नहीं सर मैंने आपको खोन पर बताया थाना की सुबह से ही वो दोनों अपनी कम्रे में नहीं है। तो इस तरह अचानक कहा होगा आपके होटल से? यह मैं कैसे बताओ कहाँ चले यह? कोई ना कोई प्रॉब्लम तो जरूर है आपके होटल में। विक्रम, किचिन चेक करूँ मैलेजर करूँ क्या बात है सर? क्यों गुस्सा हो रहे है? हमारे दो सी आइडी ओफिसर्स आपके होटल से ला बता हैं और आप लोगों कोई फरक ही नहीं पड़ता है सी आइडी ओफिसर्? वो मिस्टर एंड मिसेस प्रमोत की बात तो नहीं कर रहे हैं आप लोग तेख सादा अजान मनने कर ना टक मात कर रहें बना बहुत भार ही पड़ेगा समझा माफ किजे सर हमें जितना पता था वो सब हमने आपको बता दिया अनाज की आड में अवैद समानों की तसकरी होती है लोग अचानक आपके होटल से गाइब हो जाते यह तो पता है आप लोगों को देखे सर वैसे हमें कहना तो नहीं चाहिए लेकिन बिना सबूत के हम पे आप इल्जाम नहीं लगा सकते सर किछन में बुझ भी निमिना सर की डाइरी आपकी है जी सर मेरी ही डाइरी है पेंग में दिखाए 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 क्या हो सर अरे सर किसमें कुछ नहीं है ये जो निशान बिलकुल ऐसा ही निशान उस गुंडे के ब्रिसलेट पे था जिसने बजार में हमारे लोगों पर हमला किया अरे सर ये संयोग ये तो हो सकता है न सर संयोग हो सकता संयोग हो सकता बहुत हो गया तेरा ड्रामा जटा वो वो किछन के पीछे कमरा है सर वही पे हैं सिय डिवाले आपके दिखाव कमरा यही जगह है सर इस अधर देशर औश्या कहें बता नहीं सर कहां चलेगे दोनों थोड़ी देर पहले तो यही थे सर देशर के जूते का निशान सर असा लगा देशर ने इधर वज़ा तो निगे कोशिश किये सर तुछे अंताजा भी नहीं है किसी आईडी वालों की ज़ान से खेनने का क्या अनजाम हो सकता है निगे लो कार देशे जमीं में देख जान गोले पेशे भी तुब किसी कम करें है बताता हूँ बताता हूँ प्लीज गोली मचा आईएगा बोलना उससे कहा गया था कि यहां सिर्फ होटल चलाओ तुम यहां जो भी होता है होने दो लेकिन मुझे यह पता नहीं सर यहां होता क्या है नेकर इस कमरे के अच्छे से चान में करा अच्छा कि अच्छा कोफिया कमरा मिलगए यहां यहां लेकिन श्री ओडिए सर के बारे में कुछ पतानी चले और नहीं कोई सुराग मिलाई सर्फ कुछ समझ में यहां रहा है मैंने पता लगा लिया है बॉम बन रहे हैं बॉम इस खिलावनों के अंदर बॉम किट किये गए हैं बॉम? हाँ एक बॉम नहीं जितना समान उन तीनों ने तसक्री किया है ना उसे बहुत सारे थाकत वर बॉम बने होंगे लेकिन उनका निशाना क्या था सार बता लगा हूँ इसका जबाब भई मेलेगा तुसर तिकर कुछ पता चला कुई सुराग किसी जगा के बारे पे तुसर पोले काटन काली है सार और किसी बेज़े कुई सुराग नहीं मेला सार कुछ तो होना चाहिया ना निकिर कुछ तो होना चाहिया वही सुराग तुम बिनना चाहिया ना में शीनक्षा कहा है जहां कहा तो नहीं शायदे उजगे का नक्षा, जहां पे लोग अपने इसकाम को अंजाम देने वाले हैं, इकने जगे हो का आगे सकती है हमें ये तो पता चल गया कि उन खिलोनों में बॉंब था, और अशोक उन खिलोनों से जुड़ा हुआ है और ये अशोक कुमार्ची की फैक्टरी में काम भी करता था कहीं ये कुमार्वालों की जगा तो नहीं है अक्षा कर ये तीसरे वाला हिस्सा, मैच नहीं कर रहा है किसी से भी ये फैक्टरी और ये खर इससे पहले कि कोई आनों नहीं है हमें वहाँ चलना चाहिए जिसके बारे में हमें पता चल गया है कुमार्ची का खर और उनकी फैक्टरी पे ओ मैं कॉड इससे तो कुली लगी है जिन्दा है, सास चल रही रगार्च वस्टेट वाउस्वा पानी कीबड़ जदी लेकर आँ गबरामत हम लोग C.I.D. से हैं कौन थे वो किसने किया यामरा साहब कुछ लोग बंदुख लेकर रहे थे और अचानक गुलाबारी करते हुए गर में घुच गए इससे पहले कि मैं कुछ कर पाता उन लोग अरे मुझ पर गोल ही चला दी गौतम जी और उनके परिवार के लोग कहा पे है गौतम साहब और उनके परिवार के लोगों को आगवा कर अपने साथ ले गए तुम उनमें से किसी को पहचानते हो नहीं साहब सबने नगाब पहन रखा था पता नहीं कहा लेके गए सबको को एक है सबने का हलो क्या ठीक है क्या हो निक्स सर कुमार जी की फैक्टियों किसे ने बॉम्स उडा दिया क्या इसका मतलब यहां भी खत्रा हो सकता है निकल यहां से चलो आए निकला मैर यहां से मतलम कौतम जी और उनके परिवार की जान खत्रे में हैं? आ निकर और हमें उने चल से चल डूड़ना होगा मगर कहां? हलो? हाँ दुश्यन देख और बात सामने आई है अशोक ने जो फायल चरहाई थी असमें और कुछ नहीं बल्कि 20 साल पुरानी इंशोरेंस रिपोर्ट्स हैं सिर्फ जिस बात की? रसल बात यह है कि 20 साल पहले कुमार की फैक्टरी में आग लग गई थी जहां काफी लोगों को अपनी जान से हाथ होना पड़ा था और कहीं जखमी हुए थी हमें संदे हैं यह कोई दुरगटना नहीं बल्कि सोची समझी साजिश थी इसका मतलब कुमार जी के परिवार के साथ यह जो कुछ भी हो रहा है इसका संबंद उनकी पुरानी फैक्टरी में लगी आग से जिसमें काफी लोग मरे थी हम काँ थी यह पुरानी फैक्टरी मेलेरियम काँ जी बल्लाग लनकी खी यह पूल due इन CID वालों को मैं अपने हाथों से उड़ाता हूँ बहुत बेचैन थे ना मुझे ढूडने के लिए इसके बाद कुमारवालों के साथ इस पुरानी फैक्टरी को राख कर देंगे जब जड़ की मौत आती है तो वो शेहर की तरफ भागता है जब तुझ जैसर का दुलावा आता है ना तब वो CID से पंगे रेनी की सोचता है तुम्हारी हेकड़ी से मुझे बहुत तकलीफ होती है ओफिसर अब और नहीं सह सकता मैंसे यह जए यह जड़ा आता है वोहाहाँ अहाहाँ अजू हाँ यह अजुँद अजुद एघट इसे घेख़ अजुँद अजुद खुब अजुँद अजुद हाँ कि कि असी कि औरंसे घर कि अ कि और कर जारा! कि धूह युला हॉा... युझ हो! तुरूब के पत्ते अभी बाकी है अफसा तो यह सब तुम्हारा रचा हुआ खेल था है जो के अभी तक तो खेल शुरू भी नहीं हुआ है तुम्हे अपने भाईयों को ही मार दिया मैं किसी को भी मार सकती हूँ जो मेरे और मेरे प्लान के बीच में आएगा फिर चाहे वो मेरे भाई हो या तुम CID ओफिसर्स मेरे भाईयों को मेरे प्लान के बारे में पता चल गया था कि मैं इन कुमहार पडिवार को मार देना तबा कर देना चाहती हूँ लेकिन इन लोगों को क्यो मारना चाहती हो तो क्योंकि इनके बाप दादाओं ने मेरे पिताजी को याने की इस तैक्ट्री के मैनेजर को जलाकर मार दिया था खुद तो अपनी इस पहली तैक्ट्री में आग लगवा कर नीजर इंस्केम कर लिया लेकिन मुझे मुझे अनाथ कर दिया पर जट्राय सच्चाई कुछ और हो कि तुमारी गलत फैमी हो नहीं यह कोई गलत फैमी नहीं है मैंने अशोक के जरिये पूरी सच्चाई का पता लगा लिया था और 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 पुरब को इस लिए मार दिया क्योंकि वो तुमारे रास्ते का काटा बन गया था है ना हाँ मैंने उसे इसलिए मारा क्योंकि उसने मेरे भायों के काई को मार दिया जिसे मैंने हायर किया था अपने भायों को ठिकाने रगाने के लिए लेके तुम सी आईडी बाले आ गए बीच में टांग लणाने के आदत कहीं ने तुम लोग की अभेके हातों मुझे मरबा कर उस्ते बज़ा लिना चाता था क्योंकि मैंने उसकी जमीन पर गैर कानूनी तरीके से होटेजो बना लिया था नहीं लो अन्य तुरुक के बत्ते अभी बाकी हैं ओ तो तुम्यों भी आगए यहां मानने के लिए जानते हो उन दोनों ड्रम्स में क्या है उन दोनों ड्रम्स में आर्टी एक्स भड़ा हुआ है आर्टी एक्स और उसके ऊपर मैंने बॉम फिट करके रखा है यहां एक जिगर दबा और वहां बॉम दो दो चेवरां favor, पेशा जाम यहां अचॉट, एक ब्रम्स करके विऐ दूढ़ा है यहां आर्टी मों ड्ला हर एक दो लाी में हम चाखे यहां आर्टी है अ प्लान पेलोगे तुम्हारा प्तियों को बभर जाया थे लेकन तुम्हारे पत्तों में दम नहीं था सारे के C.I.D. के पास है बस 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 बहुत हो चुका चलड़ चलड़ शोड़ो इस लीज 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 तो वोँ शरीया वह रहे वोँ शरीया कहाँ पर है? शरीया अब याफ पैकिंग कर रहे हो गे ठीके मैं थोड़ी देर में आता हूँ उनको बता देना कि में बार उनका वेट कर रहा हाा रहा आप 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 बात में आईए अपना कम निप्टा लीची है अरे मुशी कियाए आप आप बार करुखेंगे यह बाठी हमास अचाहे भीजी झाले उनको को जरुए काम होगा यार रे कुछ ने बढ़ा थेंक्यू थेंक्यू जी लगता आप लोगों की पैकिंग हो चुकी पैकिंग में क्या है ? मैं तो वैसे भी थोड़े से समान लेके चलता हूँ और मैं जो कुछ हाथ में लग जाया मैं भर देता हूँ बैग में दो मिल्स साधा नहीं लगते मुझे पैकिंग में आपके बतनी ही करती है? जी नहीं, नहीं, मेरी अभी आपी की तरह है कुछ लेकिन उमीद है कि बहुत जल्द मैंसे हम बन जाएंगे बहुत जल्द जिन्दे की बदलने वाली आपकी? हाँ? शायद लेकिन हम तोनों बिल्कुल अलग हैं को दूसरे से हाँ, रियली? मुची, मतलब वो फोड़ी रफन तफ है, कॉंफिडेंट है, इंडिपेंडेंट है और मैं बिल्कुल इस्यांतस हो आपका चुप-चुप काम करने वाला कोई बात मेर, वैसे भी, आपसिट पोल्स अट्रैक्ट क्यों, अभी जी, हाँ, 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 आपकी लाइफ तो काफी इंट्रेस्टिंग होगी, है न, हाँ, अच्छा, वैसे आप कुछ बता रहे थे, आपका भी बता नहीं, पर है कोई खास अच्छा, कुछ बता ही उनके बारे में? आप, क्या मताओ, भाल अच्छी है वो, प्यारी इसी, और जैसे मैं sicher भी चलता ही है वो लेकिन मेरी वाली तो खतरों से खेलती है खतरों से खेलती है? इंट्रेसिंग, क्या कथी का है? वो कॉप है, CIA officer में पिसर में CID? तब तो हम उसे जानते होंगे? नहीं! मतलब इसे अभी पड़े बनेने तीचे क्या एना राज को राज रखने में भी एक मजा है आप इनको बताए यह इनको नहीं बताएंगे मतलब अभी क्या जो रहते अटनी जल्दी की Sir, I'm ready अबने काफियी लगाती अपने अंदर चलो यहां से चलो यहां का तो काम खड़्म हो गया Hey निकलो भाई सब्लोम निकलो निकलो चलो यह चलो बई चलो अरे यार यही थोड़ी ना रह ना निकलो यहां से ठो निकला विजए लिए क्रिक्षानिर्ट पैट से गुड़ाड़ अप्डेजर्स तर्म जब शुड़े पार शॉड़ जिए इन जार धिक्ति जो घगींड पार रोग्दस पूर खिर्डिक सरफी युड शुड़ेश़ गर ने जार डिएन ने विबड शुड़ी कि रख